कंगना रनौत का रीसेंट ट्वीट चर्चा में आ गया है उन्होंने मुसल्मानों के मुहरम के मातम की एक क्लिप रीपोस्ट कर दी साथ ही में कुछ ऐसा लिख दिया जो हिट दे रहा है कि हिंदूओं को भी इस तरह से युद्ध की त्यारी करनी चाहिए कंगना के ट्वीट पर लोगों ने तरह तरह की रियाक्शन्स दी है कुछ लिख रहे हैं कि मुसल्मानों का जब मातम दरावना है तो कुछ लिख रहे हैं कि कंगना हिंदूओं को उकसाने की कोशिश कर रही है तो वहीं कुछ लोग ये कह रहे हैं कि अब कंगना हमें ये याद दिला रही है कि हमारे लिए सही रास्ता क्या है तो वहीं ऐसे भी लोग सामने आए जोनों ने ये कहा कि वो अब एक सांसद है तो उन्हें ऐसे ट्वीट करने से बचना चाहिए गणना ने ट्वीट किया ये अजीब और डलावना है लेकिन इस तरह की दुनिया में सर्वाइव करने के लिए हिंदू पुर्षों को भी इसी तरह के संग्राम की जरूरी ट्रेनिंग करनी चाहिए माहौल देखते हुए खून गरम करने में कोई दिक्कत नहीं है है क्या? बता दे कि क्लिप में कुछ लोग सिर पर तलवार मारते दिख रहे हैं लोगों का सिर और कपड़े खून से लचपत दिख रहे है कंगना के पोस्ट पर कई सारे रियाक्शन सामने आए एक सोशल मीडिया यूजर ने हिमाचल पुलिस को टाइक कर लिखा ये महिला हिंदूओं को उकसा रही है और उन्हें खून गरम करने और हिंसक होने के लिए कह रही है एक और ने लिखा ये वाकई अच्छा नहीं है लेकिन उन्हें इसलाम में ऐसा करना पड़ता है तो मैं एक ने लिखा कि ये वाकई दुखी करने वाला और डरावना वियू है एक और ने लिखा कोई सैमत हो या ना सैमत हो वो अपने धर्म का पालन कर रहे हैं और उन्हें कोई रोक नहीं सकता अपना खून गर्म कर लो इसका क्या मतलब बताती है आप एक ने लिखा तयार रहने में कुछ गलत नहीं है किसी ने लिखा हर मंदर से अखाड़ा जोड़ा रहता था हमारे शास्त्र और विद्या हिन्दुत्व का एक जरूरी हिस्सा है तो हमें भी ये सब सिखाना चाहिए ताकि हमारे यूद को खुद को फिट और यूद के लिए तयार रखने के लिए कुछी की तुरुत ना देना चाहिए ताकि वो ऐसे गलट ट्वीट फिर से ना करें ऐसे ये अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूजवल इंडिया